नमस्ते, मैं विक्रांत रंजन और आप देख रहे हैं The Lallantalk Show. लद्दाख में महाबली भीष्म की तैनाती कर दी गई है। T-29 Bhishma tank Russian technology से बना मेड इन इंडिया टैंक है। इसमें laser guided INVAR missile system लगा है, जिसमें 4 किलोमीटर तक दुश्मन का कोई भी टैंक बच नहीं सकता। हम इस पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दिन भर की सुर्खियां। पहली सुर्खी, मणिपुर में बीजेपी सरकार पर संकट टल गया है। अमित शाह से मुलाकात के बाद एनपीपी के बागी विधायकों ने बदल लिया है अपना मन। जी हां, मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा की नेशनल पीपुल्स पार्टी मणिपुर में बीजेपी की अगुवाई वाली सरकार का समर्थन करना जारी रखेगी। असम के मंत्री और पूर्वोत्तर में बीजेपी के संकट मोचक हेमंत विश्वास शर्मा ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। जिन विधायकों ने इस महीने की शुरुआत में पूर्वोत्तर राज्य में बीजेपी के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार को छोड़ दिया और इसे पतन के कगार पर ला दिया, अचानक से उनका हृदय परिवर्तन हो गया है। दिल्ली में भाजपा प्रमुख जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ बैठक के बाद वे वापस आ गए हैं। हेमंत बिस्वा शर्मा ने ट्वीट किया। क्या है ट्वीट में? संगमा कॉनराड और deputy CM Y Joy Kumar Singh के नेतृत्व में एनपीपी के प्रतिनिधिमंडल ने आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। मणिपुर के विकास के लिए बीजेपी और एनपीपी दोनों ने साथ काम करने का फैसला किया है। दूसरी सुर्खी, नीतीश कुमार लालू यादव की राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों को क्यों तोड़ रहे हैं? बिहार में राष्ट्रीय जनता दल के 5 विधान पार्षद मंगलवार को जनता दल यूनाइटेड में शामिल हो गए हैं। इसके बाद यह राजनीतिक अटकलें भी शुरू हो गई है कि जल्द राष्ट्रीय जनता दल विधायक दल में भी ऐसी ही फूट होगी। बस जनता दल यूनाइटेड ने राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी के साथ सीटों के समझौते का इंतजार है। एक बार सीटों की संख्या और नामों पर अंतिम निर्णय हो जाए, उसके तुरंत बाद जो विधायक राष्ट्रीय जनता दल से नीतीश कुमार के साथ संपर्क में हैं, उनकी विधिवत शामिल होने की प्रक्रिया भी पूरी कर ली जाएगी। इस बात का संकेत खुद मंगलवार को लोकसभा में संसदीय दल के नेता ललन सिंह ने मीडिया वालों को दिया है। इसके जवाब में राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव ने कहा है, यह कौन सी नई बात है, हर बार चुनाव के समय कुछ लोग इधर से उधर जाते हैं और इधर से उधर आते हैं। जिन्हें ले जाना हो वो जल्द से जल्द ले जाएं। और साथ ही साथ नीतीश कुमार से सवाल पूछा कि क्या इससे बिहार में श्रमिकों का पलायन, बेरोजगारी की समस्या या गिरती विधि व्यवस्था जैसी समस्या का समाधान हो जाएगा।
तीसरी सुर्खी, दिवंगत एक्टर इंदर कुमार हुए थे नेपोटिज्म का शिकार। जी हां, पत्नी ने पोस्ट शेयर कर लगाए हैं आरोप। बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद से ही फिल्मी दुनिया में जारी परिवाद को लेकर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। हाल ही में बॉलीवुड में मौजूद भाई भतीजावाद को लेकर दिवंगत एक्टर इंदर कुमार की पत्नी पल्लवी कुमार ने पोस्ट शेयर की है, जिसमें उन्होंने बताया कि उनके पति भी इसका शिकार हो चुके हैं। इसके साथ ही पल्लवी कुमार ने अपनी पोस्ट में करण जौहर और शाहरुख खान पर आरोप भी लगाए हैं। अपनी पोस्ट में पल्लवी कुमार ने कहा कि ऐसे लोगों के खिलाफ सरकार को कड़े कदम उठाने की आवश्यकता है। इंदर कुमार की पत्नी पल्लवी कुमार ने अपने instagram पर पति के साथ हुई घटना का जिक्र किया है। उन्होंने लिखा कि उनके निधन से पहले मुझे याद है कि वह दो लोगों के पास काम मांगने और मदद के लिए गए थे। रिकॉर्ड के लिए वह उस समय भी छोटे मोटे प्रोजेक्ट कर रहे थे, लेकिन वह कोई बड़ी फिल्म करना चाहते थे जैसे उन्होंने शुरुआती में की थी। वह करण जौहर के पास गए थे, मैं भी उस समय साथ थी, मेरे सामने ही यह सब हुआ है। उन्होंने हमें 2 घंटे अपनी वैन के बाहर इंतजार करवाया, फिर उनकी मैनेजर ने आकर कहा कि करण व्यस्त हैं, लेकिन हमने इंतजार किया और जब वह आए तो उन्होंने कहा कि इंदर, गरिमा से जुड़े रहना, फिलहाल तुम्हारे लिए यह कोई काम नहीं है। सुर्खियों से निकलकर अब चलते हैं बड़ी खबर की ओर। भारत चीन के बीच बढ़ते सीमा विवाद को देखते हुए सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने 2 दिन से लद्दाख में हैं। मंगलवार को वो लेह में गलवान घाटी के घायल सैनिकों से मिले थे। उन्होंने अपने कोर कमांडर से बातचीत की थी और ग्राउंड जीरो के बारे में जानकारी ली थी। बुधवार को वो पूर्वी लद्दाख में स्थित कई फॉरवर्ड पोस्ट पर गए और सैनिकों का मनोबल बढ़ाया। उन्होंने उन सैनिकों को सम्मानित किया जिन्होंने गलवान घाटी में चीन की सेना का डटकर मुकाबला किया था। बुधवार को चीन को जवाब देने के लिए भारत ने अपने सबसे घातक और सबसे भरोसेमंद हथियार T-90 भीष्म टैंक को लद्दाख में उतार दिया है। लद्दाख के खुले मैदान में T-90 टैंकों से बेहतर कोई हथियार नहीं है। पूर्वी लद्दाख में सपांगपुर गैप से होकर ये टैंक सीधे चीन के नियंत्रण वाली सीमा में जा सकते हैं। इसके अलावा लद्दाख के डेमचौक इलाके में रणनीतिक तौर पर 5 महत्वपूर्ण पासों की सुरक्षा का जिम्मा भी ये टैंक आसानी से संभाल सकते हैं। इन दोनों ही इलाकों में खुले मैदान हैं, यहाँ पर जमीनी रेतीली है, इसलिए यहाँ पर टैंकों के जरिए तेजी से बढ़ना आसान है। स्पांगर गैप और डेमचौक दोनों ही जगहों से चीन का एक महत्वपूर्ण हाईवे G219 करीब 50 किलोमीटर ही दूर है। इसलिए अगर युद्ध हुआ तो चीन के लिए इन टैंकों का सामना करना आसान नहीं होगा। T-90 Bhishma tank Russian technology से बना मेड इन इंडिया टैंक है। इसमें laser guided INVAR missile system लगा है, जिससे 4 किलोमीटर तक दुश्मन का कोई भी टैंक बच नहीं सकता है।
इसके हंटर किलर कॉन्सेप्ट से गनर और कमांडर दोनों ही निशाना लगा सकते हैं। टैंक में 125 mm की गन लगी है, जिससे ये 60 सेकेंड में 8 गोले फायर कर सकता है। 48 टन वजन का ये टैंक दुनिया के सबसे हल्के टैंक में से एक है। सेल्फ इंट्रेंसिंग पैलेट यानी सामने लगे उपकरण के सहारे ये टैंक खुद को छिपाने के लिए खुद खाई भी खोद सकता है। इस टैंक में दिन हो या रात हर समय पर युद्ध लड़ने की क्षमता है। इसमें दुश्मन की किसी भी मिसाइल को रोकने का कवच है। इसमें 1000 हॉर्स पावर का इंजन है और ये 72 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। ये 5 मीटर गहरी नदी या नाले को भी आसानी से पार कर सकता है। भीष्म टैंक के मुकाबले चीन के पास T-95 tank है, जिसकी ताकत भीष्म टैंक से ज़्यादा नहीं है। इसके अलावा चीन ने भारतीय सीमा और पहाड़ी इलाके में लड़ाई के लिए बहुत हल्के वजन के टाइप 15 टैंक भी लगाए हैं। लेकिन टैंकों के मामले में चीन अभी भारत से पीछे है। भारतीय सेना के पास करीब 43,000 टैंक हैं तो चीन के पास 35,000 टैंक ही है। 2016 में भारत ने लद्दाख में टैंकों की पहली ब्रिगेड तैनात की थी। इसमें T-72 tank थे, लेकिन जब चीन की तरफ से LAC पर T-95 टैंकों की तैनाती की खबर आई तो भारतीय सेना ने T-90 Bhishma टैंकों को लद्दाख में उतार दिया। भारत और चीन के बीच मौजूदा हालत में 4 निष्कर्ष निकलते हैं। पहली बात यह है कि अब भारत और चीन के बीच भरोसे की बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी है और अगर चीन अपने वादों को तोड़ता रहता है तो फिर इसका परिणाम बहुत खतरनाक हो सकता है। दूसरी बात यह है कि अब दोनों देशों के बीच एक मनोवैज्ञानिक युद्ध चल रहा है। ये मनोवैज्ञानिक युद्ध पहले चीन ने शुरू किया और उसे लगा कि वो ये लड़ाई बिना लड़े ही जीत जाएगा, लेकिन भारत ने अपनी आक्रामक रवैये से जवाब देकर चीन को हैरान कर दिया। तीसरी बात यह है कि भारत और चीन के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है और अगर ऐसे ही तनाव बढ़ता रहा तो गलवान घाटी जैसे घटना अब LAC के किसी दूसरे हिस्से में भी हो सकती है। चौथी बात यह है कि अगर गलवान घाटी जैसी कोई दूसरा घटना हो गई तो फिर ये तनाव बड़े टकराव में बदल जाएगा और इससे आगे चलकर युद्ध का भी खतरा हो सकता है। बुधवार को चीन ने पहली बार ये बात स्वीकार कर ली है कि उसे भारत द्वारा गलवान घाटी में LAC के करीब सड़कें और पुल बनाने से ही परेशानी है। ये बयान चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता की तरफ से आया है। खुद चीन अब ये मान रहा है कि 1962 का भारत नहीं है और ये भारत चीन को उसी की भाषा में जवाब देना जानता है। अब आपको ये पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि LAC पर टकराव करने वाली हरकतें क्यों कर रहा है। अगर पहले की सरकारें की तरह आज का भारत अगर सीमा पर इंफ्रास्ट्रक्चर न बनाता तो चीन कुछ नहीं बोलता। चीन की असली परेशानी यही है कि आज भारत की सरकार सीमा पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने को लेकर बहुत सक्रिय है और इसी से चीन को डर लगता है।
आज के the Lallantalk Show में इतना ही। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे Facebook page the Lallantalk Show को लाइक कर दें। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे YouTube channel the Lallantalk Show को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करे तो इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। आज के the Lallantalk Show में इतना ही। धन्यवाद।